दूसों हमारी दुनिया नेक और बाअमल लोगों से भरी पड़ी है लेकिन कुछ लोग अपनी पीरी फकीरी को उस लेवल पर ले जाते हैं जहां साइंस, टेक्नालोजी और इवन कॉमन सेंस भी नहीं पहुंच सकती वेल आज किस वीडियो में मैं आपको मार्स प्लैनेट से आने वाले ऐसे बाब्बे दिखाऊंगा जिनको देखकर आप कन्फर्म जन्ती की फिलिंग ले सकते हैं मामी सामी मरा वेगम पर देखचें वेगमेडिया रियाक्षें आशा करी भाला आचेन। आज केर वीडियो टा तादेर जन्नो जारा पीघ मुडितीते विश्यास राखें भन्डो पिरेरा जे समस्त कर्मकांडो कोड़े थाके, कुफ्री बाक्को व्यभार कोड़े थाके, आबार कोड़ानेर भूल ब्याक्खा कोड़े, सेटा किन्तु मोमीनेर पक्खे सोज्जो करा, एकदमी सम्भव नोई, किन्तु जाती साथ्थे ए भीडियोटा स्कीप ना करे शम्पुनोटा देखे बेशी बेशी कोरे शियार कोरवें, जैनो तादेर भन्डमी बोलो दुनियाते छोरियो परे, मानुष सोजाग होते पारे, एबं मानुष सठीक दीन इसलाम में मद्ध्या आसते पारे, एटा आमार आपनार किन्तु गुरु दाइत्तो, तो वीडिय इसने यूट्यो पर एक चैनल बनाया और इसलामिक वीडियो अपलोड करना स्टार्ट कर दी, इवन सहतर ये नाद की वीडियो लगाता था, लेकिन फिर इसने पीर बन कर लोगों को मौत का इलाज बताना शुरू कर दिया, इसका कहना था कि इसके पास एक ऐसा वजीफा है जिससे इसके मुरीद 150 साल तक जिन्दा रह सकते हैं, कि इस शापर का कहना था कि जो लोग इसके यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करेंगी, उन्हें सवाब मिलेगा, अगर आपको लगता है कि ये सब कुछ हमाकत है, तो बात यहीं पर खतम न करने के लिए अपने नाम का विर्द करने के लिए कहता था, इसके मताबिक माजला या जरीफ का विर्द करने से लोगों की लोटरी निकलाएगी, इवन इसने तो करोना वाइरस से बचने के लिए भी अपने नाम का विर्द बता दिया था, वैसे तो ये बर्गर पीर सब को देट सो साल जिन्दा रहने का वजीफा बताता था लेकिन ये वजीफा इसकी अपने उपर काम नहीं किया और इसके अपने ही मुरीदों ने इसे गोली मार कर कतल कर दिया तौफी वाली सरकार दोसो वैसे तो अगर इनसान को कोई बिमारी हो तो वो मेडिसन से ठीक हो जाता है लेकिन अब आप अपनी हर बिमारी का इलाज टाफियों की मदद से कर सकते हैं आपको सिर्फ टाफिय के दो चाट डबे लेने हैं और इस पीरे कामल गदी नशीन हजरत बाबा टाफिय वाली सरकार के पास पहुँच जाना है इस नौटी अंकल के मुरीद इस पर फुलों की नहीं बलकि टाफिय की बारिश करते हैं मेरे ख्याल में तो शायद ऐसा करने से ये बाबा जी राजी वाजी हो जाते होंगे और शायद कोई फूख फूख मार कर मुरीदों की सारी टेंशने हल कर देते हैं मज़े की बात ये है कि टाफियों की इस वेल वाले प्रोसेस के दौरान ये बाबा जी सस्ते नशे भी कर रहे होते हैं इनके सामने हुका होता है और कश पे कश लगाई जा रहे होते हैं एनिवे पिस्टल वाली सरकार दोस्तों आप सबने बहुत से आमलों के बारे में सुना होका जो कि लोगों में से जिन भूत और आसेब वगयरा बाहर निकालते हैं आम तोर पर तो इस तरह के बाबे कोई कलाम वगयरा पढ़कर दम शम करते हैं लिकिन दुनिया में एक बाबा जी ऐसे हैं जो बच्चों की म्यूजिक वाली पिस्तोल दिखाकर बूतों को चूना लगाते हैं वैल ये जो हिट मैन बाबा जी आप देख रहे हैं ये अपनी मुरीदों को सामने बिठाकर इन पर बच्चों की पिस्तोल चलाना शुरू कर देते हैं इस शेंपो के मताबिक ऐसा करने से जिन डर जाते हैं और बंदे के अंदर से बाहर निकलाते हैं सिर्फ इतना ही नहीं बलकि सीरियस कंडिशन वाले मरीज पर तो ये बाबा जी दो पिस्तोले तान देते हैं और शर्मिंदगी की बात ही है किस ड्रामे में ये नावजबिल्ला अल्ला का नाम भी ले रहा होता है ताकि सब को बेवकूफ बना सके शौकिंग चीज़ ये है कि लोग इस काटून और इसकी हरकतों पर बिलीव भी करते हैं और अपना इलाज करवाने के लिए इसके पास आते हैं ये बाबा भी लोगों पर इस तरह पिस्तोल तान देता है जैसे अब भी जिन पर न्यूकलियर अटैक कर देगा मतलब कुछ भी आप सबको तो पता नहीं है लेकिन इसे देखने के बाद तो किसी कभी इंसानियत पर से भरोसा उड़ जाएगा दुलहन वाली सरकार तो सो दुनिया की तकरीबन हर लड़की ही जिन्दगी में एक दफ़ा दुलहन जरूर बनती है वैसे तो ये औरतों का खासा है लेकिन क्या हो अगर कोई बाबा जी दुलहन का ड्रेस पहन कर कच्ची कली बन जाएं वैले ये जो नई नवेली दुलहन आप देख रहे हैं ये असल में एक पीर है जो हैदराबाद या पिर रावल पिंडी की किसी मार्कीड में नजराता है गल्फ न्यूस के मताबिक ये बन्दा बकाइदा मेंदी लगाकर दुलहन वाला जोड़ा पहनता है और एवन जील्री भी यूज करता है मज़ी बात ये है कि ये कच्ची कली रात को एक बचे बन सबर कर बाहर निकलाती है और अपने मुरीदों को बलाती है और कुर्बान जाओं पाकिस्तान की अवाम के जो इस लोटे को नजराने देते हैं और सादात हासल करने के लिए त्यार कड़े होते हैं इंटरनेट यूजर्स के मताबिक माज़ला ये पीर अपने आपको अल्ला की दुलहन कहता है इसका ये भी कहना है कि अल्ला इसकी कोई भी दुआ रद नहीं करता बारहाल ये सब हमाकत तो एक तरफ लेकिन अगर ये दुलहन सख्त कवारे लॉनों के हाथ चड़ गई तो रातो रात इसका सौट वेर अपड़ेट हो जाएगा पान वाली सरकार दुस्तो अगर आप में से कोई बंदा पान खाता है तो शायद ये पीर देखने के बाद इसका पान पर से बरोसा उट जाएगा वैल ये जो लोटा आप देख रहे हैं ये बाबा पान वाली सरकार है फरस्ट अफ वाल तो ये बाबा जी सिर्फ और सिर्फ लड़कियों को ही फैस जयाब करते हैं इनके दर्बार में जेंट्स की कोई गुनजैश नहीं है दूसरी और सबसे इहम बाद ये है कि ये बाबा अपना फैस लिडिस तक पहुंचाने के लिए पान का सहारा लेता है ये बंदा पहले एक पान को अपने मूँ के अंदर रखता है और फिर उसी गंदे पान को अपने मूँ से निकाल कर लड़कियों के अंदर तक्सीम कर देता है कमाल की बात ये है कि पापा की परियां बाबा जी से पान का तबर्क लेने के लिए मरी जा रही होती है वैसे नॉर्मल रूटीन में तो इन पापा की परियों को गुलाब की खुश्पू से भी अलरजी हो जाती है लेकिन बाबा जी के बगेर चार महीने ब्रश वाले मूँ में इनको आखरत नजर आ जाती है मज़गी बात ये है किस बाबे को हर दो मिनट के बाद दोरे भी पढ़ रहे होते हैं वैल अफसोस की बात ये है कि सारी दुनिया में नएने गैजट्स प्रोडियोस हो रहे हैं और हमारे यहां हरोज एक नया बाबा प्रोडियोस हो जाता है वैल इससे जदा शर्मिंदगी और बला क्या हो सकती है सरजरी वाली सरकार दोसो नॉर्मली अगर किसी को हड़ियों का इलाज, आपरेशन या सरजरी वगरा करवानी हो तो वो हॉस्पिटल में जाता है लेकिन दुनिया में एक बंदा ऐसा है जो बगहर किसी मैडिसन, टूल्स और आपरेशन थेटर के कोई भी इलाज कर सकता है ये कमाल है पीरे कामल हजरत सरजरी वाली सरकार का ये बंदा मरीजों का इलाज करने के लिए अपनी हाथ तक यूज नहीं करता मज़े की बात ये है किसके चेले ने एक फ्राइ पैन के अंदर तेल डाला होता है ये बाबा जी अपने पाउं की एड़ी इस फ्राइ पैन में डबोते हैं और पेशन्ट को जहां जहां तकलीफ हो वहां पाउं मार देते हैं फिर क्या मरीज तो इस इलाज के बाद जहास बनकर उड़ जाता है हैरानकी की बात ये है किस बाबे की पास आने वाले मुरीद भी चारपाई पर ऐसे लेड़ जाते हैं जैसी ये बाबा नियूरो सरजन हो बिमारी ठीक होना तो बात की बात है पहले बंदा इसके गंदे पाउं अपनी बाड़ी पर टच होने के घम से ही मर जाएगा यारी सवाम से तो कुछ भी तवक्का की जा सकती है हो सकता है इलाज के बाद इसी फ्राई पैन में पेकोड़े वगरा तल कर तबरुक की तरह खाना भी चुरू कर दें बारहाल जो भी हो इससे बड़ी घलासत दुनिया में और क्या हो सकती है शलवार वाली सरकार दूस्तो अब तक आपने जितने भी बाबों को देखने का शर्फ हासल किया है वो जीते जी कैंसर पहला रहे थे लेकिन अब जिस हस्ती के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ इनका नौटी पन तो मरने के बाद भी खत्म नहीं हुआ ये हैं जनाब पीर शलवार शाह ये जगा पाकिस्तान के किसी इलाके में मौजूद है ये तो मुझे नहीं पता कि ये दरबार है कहां लेकिन इसके रूल्स बड़े ही सख्त हैं वैल इस बाबी को खुश करने के लिए आपको अपनी इज़त उतार कर इस बाबी के हवाले करनी होगी दरसल इस दरबार पर अगर किसी को मनत वनत मागनी होती है तो इसे अपनी शलवार उतार कर वहां पर लटकानी होती है और मज़गी बात ये है कि मुरीद को वही शलवार उतारनी होती है जो इसने पहनी होती है और इसे दूसरी शलवार साथ लेकर आने की भी परमिशन नहीं होती वरना बाबा जी नराज हो जाएंगी और इसका काम नहीं होगा चले बाबा जी के डिमार तो अपनी जगह पर पर कुर्बान जाएं उन मुरीदों के जो अपनी शलवार उतार कर यहां पर लटका जाते हैं सिर्फ इतना है नहीं बलकि यहां पर औरते भी आती हैं और यही अमल करती हैं यार जस्ट इमेजन कि यह अवाम अल्ला और इसके रसूल से कितनी दूर है खुषी होई ले अल्ला पाक आम दर पर खुषी होई आतोiserा मेजनी बाखाल को अल्ला पी पाक पंजतन के मारे जारी मर्सिया माने वली अल्ला माने माजारे मुकामे शिजदाई ताजिमी दे एबंग अल्लार वली माजारे में दे फूल दे अगर दे मुम बत्ती दे एबंग नियत करेज आल्ला अमारे आशाप पुर्ण होले अमारे विपोध दूर होले अल्ला तु दिकोने शेई नियुत कड़ा जोए आलला पाक रपला आलमिन भलें आमी शेट पक बूल कोड़निदे सबहान आलला दुनियार जमीनिन मिद्धे मेजेस्टेटर सामने ज्यते होले जबेबस उकले परबया जोन होय अल्लार दर्वार हैं जलो खिवलु उक्ली प आफ है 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 अल्लार को रही जड़ मुदैं पूरु का आजये Alec दिंग आजुक आ दो है कि ऩहा है मुद्दादू। और को आप पुदी त IRS आपकेन ऀले हैं,वला判 दसफरे धाशनयित,वल्यर दाने अकिन सलेन लगताballs कवि निए तुम्रा मोर ऑल फोई ये लिद्धा ओर्भाएगाई सब्सक्चित में अन्धिस लिदिए आप के अल्डी आनल्यो पुलेटि पेलाइज। आपने अस्ताद धरें एवांग शेखेत्रे एई पीर मुरीदी लाइटे जुदी आलो के कथा बोली ताहले कोई भेक्ति कही के वल मत्रो हक्यानी पीर मुलाजा वे, जे काओ कयो निजिर मुरीद बनाए न शुद अलार मुरीद बनाए जोधी एक जन के निजर मुरिद बनाएं तो जानते हो एता भोंडो पीर ऋबनादो में वे मुस्रीम शुमाज बिवक तो हूँ हभे नी बर्द जो हभे हुभे कुनो भुल नहीं कर वह जोधी आज़ एक जन के मुरिद बनाएं एक दल के मुरिद बनाएं आरग जुन जुदे आरग दॉल के मुरीद बनाएं तो लेकि मुस्लिमी शमाज भेंगे टुकर टुकर है गला ना आरग जुदे शुदु अल्लार मुरीद बनाएं तो लेकि दुए लगखो तिन लगखो पीर हो लोगश भी देने या एयुहा लद。」 या एयुहा लदीन आमनुतदु लवाज वकूनू माँस्थ बलग जुदु 尃तकीश दुलिल बनुदू बलने दोलील अल्ला भाग बुचिने यायु अल्लदीन आमन अत्तकुला हेई मैं दरगों तुम्रा अल्ला के बहुए करो आर की करभा वा कुनू मा स्वादिकीन तो अल्ला बोलचे देखो तुम्रा स्वादिकीन दे शाती हो एजाओ आमादेर फिश्याई भुजूरो लू स्वादिकीन बास आमादेर फिश्याई भुजूरेर मुरिधवार जुना अल्ला कुराने निद्रश दिसे की बलन को तो बड़ो जहालो ती मुर्खोता शुला ब्यक्खा और तो सो एई आयाते कारे मेर शाते एई दरोनेर पिर मुरिदीर बा एई दरोनेर बायातेर एई दरोनेर सोहबातेर कुनो शंपर कोई ने अल्ला भग बच्छो स्वादेकीन दर शाती होई जाओ स्वादेकीन करा मुपस्रेने कराम सालाब भरा तो इटर ब्यक्खा दिसें सलाब दिर पैका हो लो हुम अस्षाबु मुहम्मद सलालाह ईवा सलम सादकिन हो लो साभाई करम साभाई करम दर के Allah बगक सथा बछाव सादकिन बढुचे Allah बगड़ भग भज़े तुम better मता हो जाओ तूमा दर अकीदा तूमा दर अख्लाक तुमा देर मुआमाला, तुमा देर अखलाक, शब किसुजना सहाबी देर मत होये जाए। तुमा देर मुआमाला, तुमा देर मत होये जाए। तुमा देर मुआमाला, तुमा देर मुआमाला, तुमा देर अखलाक, शब किसुजना सहाए। तुमा देर मुआमाला, तुमा देर मुआमा देरो किसुजना सहाए। तरकी मन्तके। तरकी मन्तके। तरकी मन्तके। तरकी मन्तके। तरकी मन्तके। तरकी मन्तके।